पैसे पेड़ पर नहीं उगते, लेकिन ये कलियां सौ यूरो प्रति ग्राम में बिकती हैं। ये है औषधीय भांग। इनमें कैनाबिडियोल यानी सी बी डी की काफ़ी बड़ी मात्रा होती है। सूजन, दर्द और मिचली का ये एक लोकप्रिय उपचार है। चिकित्सा उपयोग के लिए भांग की खेती की इजाज़त देने वाला देश लेसोथो दो हज़ार सत्रह में पहला अफ्रीकी देश बना। एक छोटे से दक्षिण अफ्रीकी देश में इस बहाने पूरा नया उद्योग ही खड़ा हो गया। पोनसेंग महाणे राजधानी मसेरू को छोड़कर अपने गांव लौट आईं, जो यहाँ लेसोथो की पहाड़ियों में बसा है। यहाँ वो एम जी हेल्थ नाम की कंपनी के लिए काम करती हैं।
First time I heard about it,
जब मैंने पहली बार उसके बारे में सुना तो मुझे यकीन ही नहीं हुआ कि यहाँ मराकाबाई में हमारे गांव में ये चीज़ आ सकती है।
I, I couldn't believe that this thing can come here at our village at Marakabe. But it happened.
लेकिन ये हुआ, ये हो रहा है।
It is here, it is alive.
अब अपना गांव छोड़ने और नौकरी खोजने की ज़रूरत ही नहीं है।
There is no need of us to go outside our village and look for some jobs.
Lesotho में भांग उगाने की आदर्श स्थितियां हैं, लेकिन अभी एम जी हेल्थ ही अकेली कंपनी है जो चिकित्सा स्तर की भांग का निर्यात करती है। भांग का इस्तेमाल दवा उद्योग में होता है, लिहाजा उत्पादन ज़रूरतें बहुत ज़्यादा हैं। पिछले पाँच साल में एम जी हेल्थ ने ग्रीन हाउसों, सिंचाई प्रणालियों और कौशल विकास में तीन करोड़ चालीस लाख यूरो का निवेश किया है। अब कंपनी का इरादा विस्तार का है।
We employ over two hundred and eighty people.
हमने दो सौ अस्सी लोगों को रोजगार दिया है।
These are young people, uh, very smart people that were never able to find jobs.
ये युवा लोग हैं, बहुत smart हैं। ये लोग नौकरियां पाने में कभी समर्थ नहीं हो सकते थे और आज हम Poland, Germany को अपना माल निर्यात करते हैं।
And yeah, today, you know, we, we export Poland, Germany, the U K.
जल्द ही ब्रिटेन जाएंगे।
लेकिन हर किसी के लिए ये अच्छी खबर नहीं है। बड़े व्यापारियों के लिए भांग एक प्रमुख नकदी फसल बेशक बन गई है, लेकिन देश में अन्य छोटे उत्पादक उन पौधों को छोड़ रहे हैं जिन्हें कभी वे दक्षिण अफ्रीका के ब्लैक मार्केट के लिए उगाया करते थे। थेकिसो खामोली अपने गांव में अकेले भांग उगाने वाले किसान हैं। पुलिस के छापे और स्वाजीलैंड से मूल्य प्रतिस्पर्धा ने उनके लिए अपनी फसल को बनाए रखना कमोबेश असंभव कर दिया है। उनके हिसाब से हालात कानून बनने से पहले बेहतर थे।
Ehlile ehlile matekwane ehlile ntho e lengwa haholo ha hona le bo ka hara masimo ka monana.
मेरे गांव में हर घर का अपना भांग का खेत होता था।
Masimo a neng a lengwa e ne le masimo a mmalwa.
ये तमाम जगह भरी रहती थी और लोग उसके जरिए रोजी रोटी चलाते थे।
Ho no lengwa matekwane haholo ebile batho ba bangata dintho tse kang bo bana ba bo sekolo, batho ba bangata ba rutehile ke tjhelete ya matekwane nakong eno.
मक्का उगाने के बारे में लोग सोचते भी नहीं थे। भांग की बदौलत ही माँ बाप अपने बच्चों को school भेज पाते थे।
Ehlile a lengwa ka bongata.
थेकिसो खामोली अपने युवा पड़ोसी थाबो फोलोको के साथ काम करते हैं। साथ मिलकर दोनों कलियों को सुखाते हैं, बीज हटाते हैं और सीमा पार तस्करी कर देते हैं। फोलोको अपने व्यापार को कानूनी बनाने का कोई तरीका नहीं देखते। भांग उगाने का लाइसेंस करीब बत्तीस हजार यूरो में बनता है। इतनी रकम छोटे किसान के बस में नहीं, जो अक्सर पुलिस के निशाने पर रहते हैं।
Ah, maikutlo a ka ke utlwa
मुझे बहुत निराशा होती है। जैसा बताया गया था वैसा तो कुछ हुआ नहीं। हमें लगता था कि हम कानूनी तौर पर भांग उगा पाएंगे, लेकिन मैं licence तो खरीद ही नहीं सकता हूँ।
jwale ke bona bothata bo bo etsahalang ba
हताश हो जाता हूँ। मुझे लगता है कि किसी तरह की मदद मिलनी चाहिए, जैसे कि हमें ट्रेनिंग दी जाए और licence लेने में भी मदद मिले।
a sebetsang yena a be le license.
फिर हम सब मिलकर पैसा जमा करें, उससे हम फिर से अपना business शुरू कर पाएंगे।
Rona re sebetse ebe yena o re isetsa mmarakeng hore le ha maponesa a fihla ebe re ke yena a hlahisang license hore ke ya ka mosebetsi onana.
भांग के पौधों की छटाई में लंबा दिन बिताकर महाने का काम खत्म हो रहा है। दो साल पहले उन्होंने मसेरू में एक कपड़ा फैक्ट्री में अपनी नौकरी छोड़ दी थी। वो वहाँ छः दिन काम करती थीं और हर रोज़ बारह घंटे जीन्स सिलती थीं। ग्रीन हाउस में काम करने की स्थितियाँ काफ़ी बेहतर हैं और वो पहले से दो गुना कमा लेती हैं। भांग ने उनकी ज़िंदगी को बदल डाला है।
Product eo ya rona e lo etsa meriana le dipidisi.
Lesotho में भांग का भविष्य उज्जवल है। जब मैंने ग्रीन house में काम शुरू किया था तो मुझे बताया गया कि वहाँ बीमार लोगों के लिए दवा बनती है।
Mme ke nahana hore ke ke thuso e kgolo haholo haeba ehlile di lo etsa tsona taba tseno.
लोगों को दवा चाहिए, इसलिए उन्हें ये भांग चाहिए।
पीढ़ियों से भांग की खेती को अच्छा नहीं समझा जाता था, यहाँ तक कि इसके लिए जेल की सज़ा भी हो जाती थी। लेसोथो ने बड़े बिजनेस के लिए एक समय बंद पड़ी ये जगह खोल दी है, लेकिन फोलोको और खामोली जैसे छोटे उत्पादकों के हाथ खाली ही रह गए हैं। इस बढ़ते हुए सेक्टर में लगता है कि जीतने वाले भी हैं और खोने वाले भी।